नमस्ते बच्चों, आज हम हिंदी ग्रामर डिस्कस करेंगे। पहले हम प्रारंभ करते हैं, स्टार्ट करते हैं संज्ञा और उसके भेद से। संज्ञा हम पढ़ चुके हैं, जैसे कि आप नाउन आप पहले से भी पढ़ चुके हैं। तो नाउन क्या होती है या संज्ञा, उसकी जो डेफिनेशन है, किसी भी व्यक्ति, वस्तु, स्थान और भाव के नाम को संज्ञा कहते हैं। और संज्ञा के तीन टाइप्स होते हैं, व्यक्तिवाचक, जातिवाचक और भाववाचक। व्यक्तिवाचक संज्ञा हम किसे कहते हैं? वह संज्ञा जिस शब्द से किसी भी व्यक्ति विशेष का बोध होता है उसे हम क्या व्यक्तिवाचक या फिर प्रॉपर नाउन कहते हैं। यानी कि जो पर्टिकुलर नेम वाली संज्ञा होती है प्रॉपर नाउन, उसे हम व्यक्तिवाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे कि फॉर एग्जांपल यहाँ पे गिवन है जवाहरलाल नेहरू भारत के प्रधानमंत्री थे, तो यहाँ पे जवाहरलाल नेहरू जो है एक प्रॉपर नाम दिया हुआ है, इसलिए ये व्यक्तिवाचक संज्ञा। महेंद्र सिंह धोनी क्रिकेट खेलते हैं, यह भी व्यक्तिवाचक संज्ञा है। हिंदी हमारी राष्ट्रभाषा है, तो यहाँ पे हिंदी जो है एक नेम है, इसलिए यह भी व्यक्तिवाचक संज्ञा है। उसके बाद आता है हमारा जातिवाचक संज्ञा। जाति यानी कि एक कॉमन नाउन है जो कि पूरे स्पीशीज को रिप्रेजेंट करता है। तो वह संज्ञा जिस शब्द से किसी भी जाति के अंतर्गत आने वाले सभी व्यक्तियों, वस्तुओं और स्थानों का बोध कराते हैं उसे हम जातिवाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे हम देखते हैं बच्चे खेल रहे हैं। बच्चे जो है यहाँ पे कोई नेम नहीं है, पूरे सारे बच्चों को रिप्रेजेंट किया गया है, तो बच्चे खेल रहे हैं कॉमन नाउन है, यानी कि ये जातिवाचक संज्ञा है। पक्षी उड़ रहे हैं, पक्षी मतलब बर्ड, तो ये भी पक्षियों को, बर्ड्स को रिप्रेजेंट करता है, तो कॉमन नाउन है। विद्यार्थी मतलब स्टूडेंट, विद्यार्थी पढ़ रहे हैं, ये भी कॉमन नाउन है या फिर जातिवाचक संज्ञा। फिर इसी तरह भाववाचक संज्ञा। भाववाचक संज्ञा किसे कहते हैं हम? कि जो शब्द मतलब संज्ञा के जिस भी शब्द से भाव का बोध हो, हमें भाव के बारे में, उसकी फीलिंग्स या भावनाओं के बारे में पता चले, उसे हम भाववाचक संज्ञा कहते हैं। कि जैसे भारत में गरीबी बढ़ रही है, गरीबी मतलब पुअर, पॉवर्टी। विकास की आवाज़ में बहुत मिठास है, मतलब संज्ञा का जो भाव, फीलिंग है, जैसे मीठा तो अपना एडजेक्टिव हो जाता है, गरीब भी अपना विशेषण या एडजेक्टिव हो जाएगा। यहाँ पे गरीबी जो हो गई वो भाव है, मीठा का मिठास ये भाववाचक संज्ञा है। मेरा बचपन खेल कूद में बीता, बचपन मतलब चाइल्डहुड, तो ये भी भाववाचक संज्ञा है। तो ये सब भाववाचक अर्थात एब्स्ट्रैक्ट नाउन है। इसके बाद देखते हैं यहाँ पे कुछ examples दिए हैं जिन्हें कि हमें संज्ञा शब्दों को रेखांकित करना, मतलब अंडरलाइन करके हमें संज्ञा शब्द को यहाँ पे फाइंड करना है और उसका भेद बताना है, मतलब कि टाइप्स ऑफ संज्ञा बताना है।
तो इसका जो तो आंसर देखते हैं हम यहाँ पे। संज्ञा, पहले तो हमें संज्ञा फाइंड करने की संज्ञा शब्द कौन सा है, तो यहाँ पे दुबई, दुबई एक संज्ञा है, नाम है, तो व्यक्तिवाचक संज्ञा, यानी बिकॉज यहाँ पे पर्टिकुलर नेम गिवन है। फिर तो मोहन मेरा मित्र है, जैसे फर्स्ट में दुबई बहुत सुंदर है, दुबई व्यक्तिवाचक संज्ञा हो गई। और फिर मोहन मेरा मित्र है, यहाँ पे मोहन, यहाँ पे व्यक्तिवाचक संज्ञा है बिकॉज एक पर्टिकुलर नेम है, और मित्र जो है जातिवाचक, मित्र मतलब फ्रेंड, ये कॉमन Noun है। फिर थर्ड है बच्चा खिलौना मांग रहा है, तो यहाँ पे बच्चा और खिलौना दोनों जो है ना ये कॉमन Noun है, क्यों? बिकॉज यहाँ पे स्पेसिफिक नेम नहीं गिवन है, तो ये दोनों बच्चा और खिलौना दोनों जो है कॉमन Noun है। फिर इसके बाद फोर्थ वाला जो है सैनिक बहुत बहादुर हैं, तो यहाँ पे जो सैनिक मतलब होता है सोल्जर्स, तो बहादुर होते हैं, तो ये जो है ना एक भाववाचक संज्ञा है। यहाँ पे बहादुर भाववाचक संज्ञा है और जो सैनिक जो है ना ये जातिवाचक संज्ञा होगी बिकॉज ये कॉमन Noun है, सोल्जर, सैनिक मतलब सोल्जर। फिर इसके बाद फिफ्थ वाला है भारत मेरा देश है, तो भारत जो है वो एक व्यक्तिवाचक संज्ञा है बिकॉज यहाँ पे एक पर्टिकुलर कंट्री का नेम गिवन है, तो ये व्यक्तिवाचक हो गया, और देश मतलब कंट्री, ये कॉमन Noun यानी जातिवाचक है। फिर सिक्स्थ वाला है आज मुझे आज थकावट हो रही है, थकावट मतलब टायर्डनेस, तो ये भी भाववाचक मीन्स एब्स्ट्रैक्ट Noun है। फिर सेवेंथ है मुझे रेल से सफ़र करना पसंद है, रेल जो है एक मतलब ट्रेन, तो, तो यहाँ पर ये होगा जातिवाचक संज्ञा। यहाँ पे रॉन्ग लिखा है व्यक्तिवाचक, यहाँ पे आएगा जातिवाचक संज्ञा होती है रेल। फिर इसके बाद एट्थ वाला देखिए, एट्थ वाला है कोयल मीठा गाती है, तो, तो यहाँ पे जो कोयल है, कोयल भी जातिवाचक संज्ञा होगी क्योंकि ये कोयल जो है एक पर्टिकुलर कोई नाम से कोयल का नहीं दिया गया है, कोयल पूरी कोयल की जाति को रिप्रेजेंट कर रही है, इसलिए यह जातिवाचक संज्ञा होगी कोयल। फिर नाइन्थ है माँ मुझसे तुमसे प्रेम करती है, प्रेम मतलब लव, वो जो है भाववाचक संज्ञा यानी कि एब्स्ट्रैक्ट Noun. फिर टेंथ वाला है राधा नाच रही है, राधा जो है एक व्यक्ति है, मीन्स प्रॉपर Noun या व्यक्तिवाचक संज्ञा।